नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Punjab में प्रधानमंत्री Narendra Modi की सुरक्षा का मामला अब बेहद पेचीदा होता नजर आ रहा है। एक के बाद एक इस पूरे मामले में बड़े खुलासे हो रहे हैं। खालिस्तानी टेरर से लेकर पाकिस्तानी टेरर तक का शक भी जाहिर किया गया है। और इस बीच बड़ी खबर यह है कि Punjab के फिरोजपुर में बीएसएफ ने सतलुज नदी से पाकिस्तानी नाव बरामद की है। तमाम सवाल अब एक बार फिर से खड़े हो रहे हैं कि आखिर प्रधानमंत्री की सुरक्षा में लगी सेंध से इस नाव का क्या संबंध है? क्या इस नाव में तस्कर आए थे या फिर पाकिस्तान ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ कोई साजिश रची थी? ये तमाम सवाल हैं जिसकी छानबीन में फिलहाल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस जुटी हुई हैं, क्योंकि जिस तरीके से प्रधानमंत्री के साथ 5 जनवरी को Punjab में उनकी सुरक्षा में खिलवाड़ किया गया, जिस तरीके से उनकी सुरक्षा में सेंध लगाई गई और इस बीच इस पाकिस्तानी नाव का मिलना अपने आप में शक जाहिर करता है। और पहले ही केंद्र सरकार ये कह चुकी है कि इस पूरे मामले में उन्हें टेरर एंगल का भी शक है, तो लगातार इस एंगल से भी छानबीन की जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से Punjab एक बॉर्डर स्टेट है, पाकिस्तान से सटा हुआ इलाका है फिरोजपुर, और वहां से ये पाकिस्तानी नाव बरामद की गई है। फिलहाल इस पूरे मामले की छानबीन में जुटी हुई है बीएसएफ। और सबसे बड़ी बात यह है कि फिरोजपुर, जहां प्रधानमंत्री Narendra Modi की रैली होनी थी और जिस जगह पर प्रधानमंत्री का काफिला 15 से 20 मिनट तक रुका था, उससे महज बताया जा रहा है कि 50 किलोमीटर की दूरी पर यह पाकिस्तानी नाव बरामद की गई है। फिलहाल जांच एजेंसियां इसी बात में पता लगाने में जुटी हुई है कि ये नाव वहां कहां से आई है, कब आई है, कैसे आई है और इसमें कौन लोग सवार थे। क्या कोई तस्कर इसमें सवार थे या फिर आतंकियों ने इस नाव को अपनाया था, इस नाव के जरिए वो Punjab में घुसे थे। तमाम बड़े सवाल हैं जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस जिनका जवाब तलाशने की कोशिश में जुटी हुई है। आपको ये बता दें कि इस पूरे मामले में हालांकि बीएसएफ की ओर से अभी तक कोई पुख्ता जानकारी नहीं दी गई है कि आखिर नाव को लेकर क्या कुछ छानबीन हुई है, लेकिन बताया जा रहा है कि फिरोजपुर में सतलुज नदी से ये पाकिस्तानी नाव बरामद की गई है और नाव बीओपी डीटी मल के पास मिली है। इसमें कौन सवार था इसकी जानकारी फिलहाल नहीं है, लेकिन सुरक्षा एजेंसियां लगातार मुस्तैद Punjab में हैं, क्योंकि Punjab में प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ जो कुछ हुआ, जिस तरीके से आ, उनकी सुरक्षा के साथ खिलवाड़ हुआ, ऐसे में गृह मंत्रालय की जो जांच समिति है वो भी इस वक्त Punjab में ही मौजूद है, फिरोजपुर में ही मौजूद है और ऐसे वक्त में इस नाव का मिलना अपने आप में कई सवाल खड़े करता है।
जहां से नाव बरामद की गई है यहीं से सतलुज नदी भारत से पाकिस्तान में एंटर करती है। यानी साफ तौर पर समझा जा सकता है कि ये बॉर्डर से सटा इलाका है और कई बार यहां से तस्करों को हेरोइन के साथ भी पकड़ा गया है, यानी ड्रग तस्करों की गिरफ्तारी हुई है और इसी इलाके में हथियारों की तस्करी भी पाकिस्तान लगातार करता रहा है। आपको बता दें, Punjab में फिरोजपुर जो जिला है वो बेहद संवेदनशील जगहों में आता है और यही वजह है कि फिलहाल Punjab में प्रधानमंत्री की सुरक्षा में लगी सेंध कहीं ना कहीं सुरक्षा एजेंसियों के लिए भी एक बड़ी कहीं ना कहीं जंग वाली बात हो चुकी है कि इसकी छानबीन किस तरीके से की जाए। इस पूरे मामले की जो छानबीन में अधिकारी जुटे हुए हैं वो फिलहाल फिरोजपुर में ही मौजूद हैं। तमाम पुलिस के आला अधिकारियों से भी उन्होंने इस पूरे मामले में सवाल जवाब किए हैं कि आखिर प्रधानमंत्री की सुरक्षा में इतनी बड़ी लापरवाही, इतनी बड़ी चूक कैसे हुई। लेकिन जिस तरीके से ये टेरर एंगल का खुलासा हो रहा है और इस बीच ये नाव पकड़ी गई है, ये अपने आप में कई सवाल खड़े करती है। और सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि क्या इस नाव का इस्तेमाल प्रधानमंत्री के जो काफिला 15 से 20 मिनट तक फ्लाईओवर पर रुका रहा, उससे इसका कुछ लेना देना है या फिर नहीं। इस बीच Punjab के मोगा से एक और बड़ी खबर ये भी सामने आई है कि Punjab के मोगा में तीन आतंकवादियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसके पास से ग्रेनेड मिले हैं, जिंदा कारतूस मिले हैं। तो इस तरीके से Punjab को दहलाने की साजिश लगातार रची जा रही है, लेकिन क्योंकि प्रधानमंत्री के साथ इस तरीके की घटना हो चुकी है, ये गंभीर सिक्योरिटी को लेकर जो सवाल है वो लगातार प्रधानमंत्री की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। और इस बीच Punjab में आतंकवादियों की गिरफ्तारी, पाकिस्तानी नाव का मिलना, आखिर ये क्या इशारा कर रहा है, ये कहीं ना कहीं समझा जा सकता है, क्योंकि तमाम वो वीडियो सामने आए हैं जिसमें प्रधानमंत्री की सुरक्षा में सेंध की बात कही गई है। मंत्री को आ, मारने तक की साजिश, उनकी हत्या की साजिश पूरी तरीके से रची गई है। ये आ, कहीं ना कहीं खालिस्तानियों का जो वीडियो है, जो pannu का वीडियो आया है, उसे देखकर ही समझा जा सकता है, जिसमें प्रधानमंत्री की हत्या की साजिश रची गई थी और साफ तौर पर ये प्री प्लान सब कुछ नजर आ रहा है, जिसमें जवाबदेही channi सरकार की बनती है और यही वजह है कि लगातार जवाब मांगा जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से प्रधानमंत्री के साथ ये Punjab के फिरोजपुर में घटना हुई, उनके काफिले को आ, रुकना पड़ा, प्रदर्शनकारियों ने उनका रास्ता रोक दिया, तो ऐसे में सवाल यही है कि ये सिर्फ प्रदर्शनकारी थे या फिर ये खालिस्तानी आतंकी थे या फिर पाकिस्तानी आतंकियों के साथ मिलकर इस पूरे षड्यंत्र को रचा गया था, क्योंकि ये फिलहाल तमाम चीजें जांच का विषय हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो खुलासे हो रहे हैं, जो खालिस्तानियों के वीडियो सामने आ रहे हैं, जो चश्मदीदों की कहानी है, वो ये बयां कर रही है कि ये सब कुछ सुनियोजित था। जिस तरीके से Punjab के मुख्यमंत्री, Punjab के डीजीपी, Punjab के मुख्य सचिव को प्रधानमंत्री को रिसीव करने के लिए पहुंचना था, लेकिन वो नहीं पहुंचे। सिर्फ इतना ही नहीं, जो प्रधानमंत्री के रूट को ग्रीन सिग्नल दिया गया वो भी किस तरीके से वहां प्रदर्शनकारी सड़क पर डटे रहे और इस बात की जानकारी बखूबी तरीके से Punjab Police को थी। तो ऐसे में ये तमाम सवाल हैं कि आखिर किसके इशारे पर ये प्रधानमंत्री को मारने की साजिश तक रची गई। ये तमाम सवाल हैं जिसकी जांच फिलहाल गृह मंत्रालय की टीम कर रही है। लेकिन इस बीच आतंकी टेरर का खुलासा भी लगातार सामने आ रहा है। फिलहाल ये नाव सवालों के घेरे में है क्योंकि पाकिस्तानी नाव है और जहां प्रधानमंत्री का काफिला रुका, जहां प्रदर्शनकारियों ने उन्हें रोकने की कोशिश की, वहां से महज 30 किलोमीटर की दूरी पर भारत और पाकिस्तान की सीमा है। इस क्षेत्र में लगातार टिफिन बम मिलते रहे हैं, अन्य विस्फोटक पदार्थ भी लगातार बरामद होते रहे हैं। और जलालाबाद कस्बे से 15 दिसंबर 2021 में धमाका हुआ था, वह भी फिरोजपुर के आसपास ही था। और हाल ही में Punjab में जो घटनाएं हुई हैं, फिर चाहे वो लुधियाना कोर्ट में हुआ बम ब्लास्ट हो, तरीके से अमृतसर में स्वर्ण मंदिर में बेअदबी की तस्वीरें भी सामने आई थी। तो पिछले कुछ वक्त से लगातार Punjab इस तरीके से दहल रहा है, लेकिन चरणजीत सिंह Channi की सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है। और इन तमाम मामलों में खालिस्तानी एंगल सामने आए हैं, फिर चाहे वो लुधियाना में हुआ कोर्ट में बम ब्लास्ट का मामला हो, उसमें भी एक खालिस्तानी नागरिक को ही गिरफ्तार किया गया था, एक खालिस्तानी कार्यकर्ता को ही गिरफ्तार किया गया था। तो ये तमाम खालिस्तानी आतंकी हैं जो इस तरीके का षड्यंत्र लगातार Punjab को दहलाने के लिए रच रहे हैं। लेकिन चरणजीत सिंह Channi की सरकार सिर्फ इस पूरे मामले पर लीपापोती करने के बजाय कोई और जवाब नहीं दे पा रही है। ये सबसे बड़ा फेलियर है और यही वजह है कि उन्हें बर्खास्त करने की मांग लगातार की जा रही है। Punjab में जिस तरीके से शासन किया जा रहा है, कानून व्यवस्था पूरी तरीके से चरमराई हुई है, तो ऐसे में चरणजीत सिंह Channi को मुख्यमंत्री के पद पर रहने का कोई अधिकार नहीं है, ये साफ तौर पर कहा जा रहा है। इस पूरी घटना के बाद Punjab में सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट पर हैं, केंद्रीय खुफिया एजेंसियां अलर्ट पर हैं। बीएसएफ इस पूरे मामले के सामने आने के बाद जांच में जुट गई है और पाकिस्तानी नाव जो सतलुज नदी से मिली है, उस पूरे मामले में भी फिलहाल बीएसएफ ने अपना सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। जांच में बीएसएफ जुट चुकी है और बीएसएफ की टीम ने आसपास के इलाकों को खंगाला है। जाहिर तौर पर गृह मंत्रालय की टीम जो जांच के लिए पहुंची है वो भी इस पूरे मामले को गंभीरता से ले रही है, क्योंकि ये खाली नाव मिली है। आखिर इस नाव में पाकिस्तान से कौन आया, क्या ड्रग तस्कर आए, क्या हथियार तस्करी की गई, ये तमाम सवाल हैं फिलहाल बने हुए हैं। या फिर प्रधानमंत्री के जो काफिला रुका है, जो उनकी सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया गया है, इस पूरे मामले से इस नाव का कोई लेना देना है, ये तमाम सवाल हैं जिन्हें सुरक्षा एजेंसियां लगातार छानबीन करने की कोशिश में जुटी हुई है। फिलहाल पाकिस्तानी जासूसों के ही इस पूरे नाव में आने के कयास लगाए जा रहे हैं। आने वाले वक्त में ही इस बात का खुलासा हो पाएगा कि आखिर इस नाव का इस्तेमाल कौन से षड्यंत्र और साजिश के लिए पाकिस्तान के द्वारा किया गया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।